मुझसे एक बच्चे ने पूछा कि सर मैं पढ़ाई करते करते ना थक जाता हूँ और फिर मेरा मन नहीं करता पढ़ाई करने का, दो घंटे करता हूं या मैक्सिमम कई बार एक ही घंटे पढ़ाई होती है, उसके बाद मन ही नहीं करता बिल्कुल पढ़ने का। फिर मैं पढ़ना छोड़ देता हूं, किताबें विताबें बंद कर देता हूं और फिर मैं खेलने कूदने में लग गया या फोन में लग गया, ठीक है, मतलब मेरा पढ़ाई उस दिन का छूट जाता है, फिर मेरा बिल्कुल मन नहीं होता। फिर मैं अपने आप को मोटिवेट करने की भी बड़ी कोशिश करता हूं, फिर बैठता हूं पंद्रह बीस मिनट ही जो है मैं कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ पाता हूं, फिर मैं पढ़ाई से नाता तोड़ देता हूं। तो मुझे क्या करना चाहिए? और ये एक बच्चे का नहीं, ये ज्यादातर स्टूडेंट्स की अभी समस्या बनी हुई है, तो मैं क्या करूं? My dear students, एक बात को अपने दिमाग में फिट कर लो, ये सभी स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूं मैं, कि जब आप लोग पढ़ने बैठते हो और आपका मन नहीं करे ना, थोड़ी देर के बाद मन करे, थोड़ी देर बाद कि अब उठ जाऊं, अब मेरा मन नहीं हो रहा पढ़ने का, तो खुद के दिमाग से एक क्वेश्चन पूछा करो, आपको कौन सी जॉब चाहिए, आपको लाइफ में करना क्या है। बेटा हमारे सपने होते हैं यहां इतने ऊंचे, इतने ऊंचे हमारे ख्वाब हैं, इतने ऊंचे हमारे सपने हैं, यहां हमारे सपने हैं और हमारे एफर्ट्स यहां हैं। मतलब तुम ये सोचते हो डेढ़ दो घंटा दिन में पढ़ो और डेढ़ दो घंटा पढ़ के आप सिलेक्ट कर लें किस चीज को, इस पोस्ट को। आपको यूपीएससी क्रैक करना है, आप पढ़ दो घंटे रहे हैं, आपको अपनी लाइफ में अचीव बहुत कुछ करना है और आप एफर्ट्स दो घंटे के डाल रहे हैं, क्या वो अचीव होगा? वो नहीं होगा भाई। और ऐसा नहीं है ये सिर्फ आपके साथ हुआ है, आपसे पहले ये कईयों के साथ हुआ है जो इस बीमारी को समझ नहीं पाए, और समझ नहीं पाए तो उन्होंने क्या लॉस उठाना पड़ा। आज वो एक छोटी नौकरी पर हैं और अब उनसे कोई पूछो क्या आप ये छोटी जॉब करके खुश हैं, कहते नहीं यार, अब ऐसा लग रहा है काश उस टाइम पे और मेहनत कर ली होती, हमें समझ आता था, हम पढ़ भी लेते थे, बट यार मैं दो घंटे बाद ना उठ जाता था, काश उस टाइम पे हमने पढ़ाई कर ली होती। उनके दिमाग में अब ये क्वेश्चन है। तो यही आप अपने आप से अभी ये क्वेश्चन कर लो, because अभी आपके पास समय है, ये समय वापस नहीं आना। एक बार ये निकल गया तो फिर उनकी जगह ही तुम हो गए, कोई छोटी मोटी नौकरी पे लगे होगे और इस दिन ये सोच रहे होगे यार मैं इस नौकरी के लायक नहीं था, मैं तो और बेहतर कर सकता था, मैं और अच्छा कर सकता था। अरे उस टाइम पे मैंने यूपीएससी का सपना देखा था, उस टाइम पे मैंने बैंकिंग जॉब्स के सपने देखे थे, मैं सोचा था कि एसबीआई पीओ निकालूंगा, सोचा था सीजीएल निकालूंगा, सोचा था ये फला फला जॉब करूंगा, और आज कर क्या रहा हूं, आज ये कर रहा हूं। और उस टाइम पे आप बहुत पछता रहे होगे। सो अपने दिमाग में एक बात फिट कर लो, जितनी बड़ी गोल होगी उतने बड़े एफर्ट्स भी मांगे जाएंगे आपसे। ये लाइफ स्ट्रगल का दूसरा नाम है। और लाइफ ये नहीं कि तुम्हारे साथ अच्छा करे और दूसरों के साथ बुरा, लाइफ सबके साथ एक समान है। जो जितने बड़े एफर्ट्स करेगा वो उतनी बड़ी गोल अचीव करेगा। यूपीएससी टारगेट है तो यूपीएससी के इक्वल एफर्ट्स भी होने चाहिए, बैंकिंग टारगेट है तो बैंकिंग के इक्वल एफर्ट्स भी होने चाहिए। सीजीएल, सीपीओ, सीडीएस, एक्सवाईजेड कोई भी एग्जाम आप अपनी लाइफ में निकालना चाह रहे हैं तो उतने बड़े एफर्ट्स भी होना चाहिए।